आप सभी का Home science classes में स्वागत है। इससे पहले के वीडियो में जो हमने इससे पहले वीडियो बना था उसमें ट्वेंटी questions तक हो गए थे, ठीक है। आज ट्वेंटी फर्स्ट से स्टार्ट करना है, तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। निम्नलिखित में से कौन से कांधा के प्रकार है? इसमें बताना है कि कांधा, जो कांधा कढ़ाई होती है, इनमें कौन से इसके प्रकार हैं। तो पहले जानते हैं कांधा क्या होता है। कांधा जो होता है एक प्रकार की कढ़ाई होती है जो कहाँ की जाती है? पश्चिम बंगाल में, ठीक है। खास पश्चिम बंगाल में ज़्यादातर ये कलकत्ता में की जाती है। कलकत्ता में बहुत ही की जाती है, एक प्रकार का वहाँ की प्रसिद्ध ये कढ़ाई होती है। तो आप बात करते हैं इसमें से कौन सी कांधा के प्रकार है जो कांधा में की जाती है। तो इसमें है लेप, दुर्जनी और सुजनी, ये तीनों ही कांधा के प्रकार हैं। और बात करें तिलपत्ता और चोप की, तो ये दोनों ही कढ़ाई किस में आती है? फुलकारी में। जो फुलकारी की जाती है कढ़ाई, उसके अंतर्गत ये कढ़ाई आती है। और ये जो फुलकारी कढ़ाई होती है वो कहाँ की है? वो पंजाब की है। पंजाब की बहुत ही प्रसिद्ध कढ़ाई है। तो अगर पंजाब का पूछा जाए तो तिलपत्रा और चोप। अब बात करते हैं, अगर आपको इस ये देखने में कैसी होती है कढ़ाई, तो आप देख सकते हैं कांधा कढ़ाई कैसी होती है। और लेप, दुर्जनी, सुजनी, ये आपको दिखाते हैं कैसी होती है। ये देख सकते हैं ये कहाँ की कढ़ाई है, कांधा बंगाल की कढ़ाई है, ठीक है। ये ये कला पुरानी साड़ियों और धोती के सफ़ेद सूती कपड़ों को जोड़कर निचली सतह बनाई जाती है, जिसके ऊपर कई परत बनाई जाती है। इसमें रंगीन धागों का बड़े ही धैर्य के साथ, खूबसूरती के साथ प्रयोग किया जाता है। देखिए ये इसमें बहुत सारे धागे का यूज़ किया गया है, रंगीन धागों का, कलरफुल धागों का प्रयोग किया जाता है। ये इस प्रकार का कांधा डिज़ाइन होता है। अब बात करें जो फुलकारी कढ़ाई होती है उसकी ही जो फेमस कढ़ाई है चोप, चोप डिज़ाइन आप देख सकते हैं। ये एक चोप डिज़ाइन की कढ़ाई की गई है, आप देख सकते हैं। ये चोप डिज़ाइन है जो पंजाब की प्रसिद्ध कढ़ाई जानी जाती है, तो आप देखकर पता लगा सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से मानसिक प्रयास वाली गतिविधियों का चयन कीजिए। तो जिसमें मानसिक प्रयास हो, जिसमें हमारे बुद्धि का इस्तेमाल होता है, ठीक है, जिसका बुद्धि का अपने यूज़ करके जो गतिविधि करते हैं वो कौन-कौन सी है इसमें? इसमें तर्कना, जो सोच समझ का तार्किक प्रयास करते हैं वो, और इसमें और कौन सा होगा? सोचना। अब हम तर्क करते हैं, तर्क वितर्क करते हैं, किसी भी आ, समस्या, किसी भी बात पे हम तर्क वितर्क करते हैं या फिर हम सोचते हैं, तो इसमें भी हमारे बुद्धि का इस्तेमाल होता है और फिर इसके बाद हम निर्णय लेते हैं। तो ये हमारे मानसिक प्रयास की गतिविधियाँ हैं। पहुँचना नहीं होगा, ये इसमें कौन सा हमारे मानसिक इसमें बुद्धि का प्रयास हो रहा है? देखना इसमें भी नहीं होगा, ठीक है। तो हमारा बच्चा सेकंड, सेकंड और ये फिफ्थ, तो ये सही आंसर है। नेक्स्ट है, पारिवारिक छुपी आय के पहलुओं की पहचान कीजिए। जो छुपी आय है वो कौन-कौन सी होती है? वो सामुदायिक सुविधाएं, सौदा से होने वाली उपभोक्ता बचत और कार्यस्थल से प्राप्त फायदे। तो सबसे पहले बात करते हैं ये छुपी आय क्या होती है। छुपी आय वो होती है जिसमें हमें उसके साथ एक मुनाफा मिलता है, उसके जो हमारा जैसे कार्यस्थल से प्राप्त फ़ायदे हैं, तो हम जहाँ कार्य कर रहे हैं, ठीक है, उसका वेतन तो मिलता ही मिलता है, उसके साथ जो बोनस मिलता है वो क्या है, हमारा छुपी आय कहलाता है। जैसे सौदे से होने वाली उपभोक्ता बचत, तो ये हमारा जो हम खर्च के लिए पैसा निकालते हैं, ठीक है, खर्च के लिए जो पैसा निकालते हैं, अब हम किसी चीज़ को, वस्तु को जब हम ख़रीदते हैं तो वो किसी एक प्राइस में मिलता है, ठीक है, उसकी कोई एक कीमत होती है। अगर उसमें ऑफ़र आता है तो हमें उसे कम पैसे मिलेगा और हमें कुछ परसेंट की बचत हो गई, जैसे टेन परसेंट की बचत हो गई, तो ये हमारा क्या है, एक छुपी आय है जो हमारी ये हमारी छुपी आय कहलाती है, जो किसी ना किसी तरीके से हमें मिलती रहती है, जैसे कार्यस्थल से बोनस के रूप में, अगर हम कोई सामान खरीदें तो ऑफ़र के रूप में, ठीक है, जो सामुदायिक सुविधाएं हैं उसके रूप में, तो ये हमारी क्या है, सब छुपी आय होती हैं। ये गिरवी छुपी आय नहीं होती, क्योंकि हम किसी सामान को गिरवी रख रहे हैं तो हमको कुछ उससे फ़ायदा नहीं हो रहा है, उसमें हमें आ, क्या होता है, उससे हम गिरवी रख सकते हैं तो हमें उससे फ़ायदा नहीं होता, तो ये हमारी छुपी आय नहीं होती है।
नेक्स्ट है, उपभोक्ता अधिकार विधेयक के अनुसार उपभोक्ता को कौन से चार अधिकार दिए गए हैं? तो हमारा जो उपभोक्ता अधिकार दिवस जो विधेयक है, ठीक है, उसमें उपभोक्ता को कौन-कौन से अधिकार दिए गए हैं? तो उसमें दिए गए हैं सुरक्षा का अधिकार, ठीक है, और चुनाव का अधिकार कि कौन को भी चुनाव करके वो उसको अधिकार दिया गया कि वो कि क्या क्या वो खरीद सकता है, क्या नहीं खरीद सकता, उसको अधिकार पूरा दिया गया है। सूचना का अधिकार, उसको सभी बातों का पता, उसको सूचना मिलनी चाहिए, ठीक है। और सुनवाई का अधिकार, उसके साथ कुछ भी होता है, अगर उसके साथ फ्रॉड होता है या किसी भी मूल्य से ज़्यादा पैसे लिए जा रहे हैं या उसे ख़राब सामान दिया जा रहा है, तो उसका सुनवाई का भी अधिकार है, कंज्यूमर कोर्ट में जाकर उसकी शिकायत दर्ज कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है, मानव विकास को प्रभावित करने वाली निम्नलिखित में से कौन सी प्रणालियाँ हैं जो पारिस्थितिकी प्रणाली सिद्धांत, जिसे इकोलॉजिकल सिस्टम थ्योरी भी कहते हैं, को परिभाषित करती है? तो पहले आपको ये पता होना चाहिए कि इकोलॉजिकल सिस्टम थ्योरी होता क्या है और किसने दी है और ये किस काम में आता है, तभी आप इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ जो भी ऑप्शन दिया गया है आपको उसके बारे में कुछ भी नहीं पता है, तो आप इसको कैसे कर सकते हैं। तो पहले इसको अच्छे से जानते हैं। जो इकोलॉजिकल सिस्टम थ्योरी है वो उरी, उरी ब्रोफेन ब्रेनर ने दिया है, ठीक है। उरी ब्रोफेन बैनर ने ये थ्योरी दी है और ये पांच, इनके पांच सिद्धांत हैं, ठीक है। इन्होंने अपनी पांच सिद्धांतों की वो अपनी एक थ्योरी प्रस्तुत की है, ठीक है। इसको और अच्छे डिटेल से जानते हैं। तो उरी ने पांच अपने सिद्धांत दिए हैं, ठीक है। तो इसमें कौन-कौन से हैं? जो एक चाइल्ड होता है वो उसके लिए एटमो जो उसका वातावरण है, ठीक है, उसको अलग-अलग वातावरण में रखने के बाद, परिस्थितियों में रखने के बाद उसमें क्या-क्या प्रभाव देखे जाते हैं, उसके लिए इन्होंने पांच अपने सिद्धांत दिए हैं। पहला माइक्रोसिस्टम, ठीक है, ये है। दूसरा मीसो सिस्टम, तीसरा एक्सो सिस्टम, जो चौथा माइक्रो सिस्टम और जो पांचवा है क्रोनो सिस्टम।
ठीक है, ये तो आपने पांच नाम देख लिया, आपने पढ़ लिया कि क्या हो, क्या नाम है। अब इसके बारे में जानते हैं कि ये क्या क्या होते हैं, जिससे आप एग्ज़ाम में कभी भी ये क्वेश्चन आएगा तो आप इसको गलत नहीं करेंगे। पहले आप नाम देख लें, कौन पहले आता है, कितने सिस्टम है और उसके क्या क्या कार्य होते हैं। देखिए माइक्रो सिस्टम है, ये बहुत जल्दी कार्य करता है। ये क्या होता है, परिवार, जो चाइल्ड परिवार और आसपास पड़ोसी और जो उसके दोस्त होते हैं वो होता है। अभी एक एक करके इसको जानते हैं क्या क्या होता है। ये पहला जो होता है वो बहुत ही इफ़ेक्टिव होता है, बहुत जल्दी इफ़ेक्ट करता है। तो और डिटेल में इसको पढ़ते हैं। तो इसमें सबसे पहला था हमारा मेसो सिस्टम। तो ये क्या होता है, मेसो सिस्टम अलग-अलग माइक्रो सिस्टम की बातचीत को समाहित करता है, जो बच्चे को खुद को पाते हैं। जैसे कि जैसे बच्चा है, ठीक है, कोई बच्चा है तो उसके आसपास के, जैसे उसमें परिवार, परिवार, स्कूल, जो उसके दोस्त हैं और समुदाय, समुदाय के लोग आते हैं, वो सब इसके अंतर्गत आते हैं। अगर इतने सारे जो लोग होते हैं बच्चे से इसके वातावरण में ये सहयोग करते हैं। जो भी सीखता है परिवार से सीखता है, स्कूल से सीखता है, समुदाय, दोस्त, उसके मानसिक विकास इन्हीं लोगों के द्वारा होता रहता है। ठीक है, इनसे सीखता है और ये बहुत इफ़ेक्टिव माना जाता है। सबसे अगर पूछ लिया इफ़ेक्टिव कौन सा होता है या पहला कौन सा होता है, तो कौन सा होता है, मेसो सिस्टम। अब वही बात करते हैं जो दू, दूसरा होता है वो है सेकंड है हमारा एक्सो सिस्टम। एक्सो सिस्टम क्या होता है, आ, उनके संपर्क में जो आते हैं, जो एक्सो सिस्टम होता है। अब स्कूल, घर, परिवार, समुदाय, ये हो गया हमारा फर्स्ट। ठीक है, उससे उसके बाद क्या होता है, आ, बच्चा उसके आ, क्या होता है, इसमें क्या कहा गया, लोग और स्थान जो बच्चे के साथ सीधे बातचीत नहीं कर सकते, अभी भी उनके जीवन पर प्रभाव पड़ सकता है। ऐसे स्थानों और लोगों में माता-पिता के कार्यस्थल, विस्तारित परिवार के सदस्य और पड़ोस में बच्चे शामिल होते हैं। जैसे आप एक उदाहरण दिया गया इसमें देख सकते हैं, एक पिता जो कार्यस्थल पर एक उदासीन बॉस द्वारा पदोन्नति के लिए लगातार प्रयास करता है, वो अपने बच्चों पर इसे निकाल सकता है और घर पर उनके साथ दुर्व्यवहार कर जब आ, क्या होता है, किसी का और का गुस्सा वो बच्चों पर भी निकाल सकता है, तो उनसे अगर बच्चों पर निकालता तो उनके दिमाग पे बहुत ही बुरा असर पड़ेगा, उसका वातावरण कैसा ख़राब होगा, तो उसकी मानसिक स्थिति ख़राब हो सकती है। ठीक है, नेक्स्ट है मैक्रो सिस्टम। मैक्रो सिस्टम बच्चों के लिए और लोगों के स्थानों का सबसे बड़ा और सबसे दूर का संग्रह है जो अभी भी उन पर महत्वपूर्ण प्रभाव डालते हैं। जैसे उदाहरण में देख सकते हैं, युद्धग्रस्त क्षेत्रों में बच्चे शांतिपूर्वक वातावरण में बच्चों की तुलना में एक अलग तरह के विकास का अनुभव करेंगे। अगर वहाँ का वातावरण अच्छा नहीं है तो वो उनका मानसिक विकास भी बहुत ही अलग होगा। क्रोनो सिस्टम, इसमें क्या होता है, समय के उपयोगी आयाम को जोड़ता है जो बच्चों के वातावरण में परिवर्तन और उसके जैसे वातावरण उसको परिवर्तन करता रहता है। इसमें उसके माता पिता की रोजगार की स्थिति, ठीक है, परिवार की संरचना, और साथ ही साथ आर्थिक चक्र और युद्धों जैसे विशाल समाज परिवर्तन भी शामिल होता है। ये सब क्या करते हैं, उसके मानसिक विकास, उसके वातावरण पे प्रभाव डालते हैं। तो ये जो ब्रोन ब्रोफेन ब्रेनर है, उन्होंने क्या किया है, पांच सिद्धांत दिए हैं, ठीक है, इसको और अच्छे समझ से पांच सिद्धांत दिए हैं, ठीक है। पांचों बच्चों के लिए वो सिद्धांत अगर एक वो पहुंचता है तो उसके वातावरण में क्या प्रभाव पड़ता है, वो कैसे अपने मानसिक विकास को और अच्छा बना सकता है, उसके लिए इन्होंने सिद्धांत दिए हैं। अगर इस सिद्धांत में स्कूल का क्या प्रभाव पड़ता है, परिवार का, समाज का, दोस्त का, अगर कोई उसके साथ कोई बुरा व्यवहार करता है तो क्या प्रभाव पड़ता है, उसके लिए उन्होंने पांच सिद्धांत दिए हैं, ठीक है। इतना समझ में आ गया। तो अब आप बताएं इसमें से कौन सा सही होगा। आपने सब कुछ पढ़ लिया, पांच सिद्धांत आपने देख लिया, ठीक है, कौन कौन से होते हैं, पांच सिद्धांत के नाम भी आपने देख लिया। तो अब इसमें से बताएं पांच, इसमें से जो सिद्धांत, इसमें जो चार सिद्धांत दिए गए हैं उनमें से कौन से पांच का, पांच में का इसमें है। इसमें एक गलत है, आप देख के बता सकते हैं। द एंथ्रो सिस्टम, क्या हमने ये पढ़ा है? हमने ये नहीं पढ़ा है क्योंकि पांच सिद्धांत में नहीं आता है, ठीक है, ये सिद्धांत गलत है। अब बात करें द मीजो सिस्टम, हाँ ये तो अभी हमने पढ़ा है, ये है। द एक्सो सिस्टम, जी हाँ ये भी हमने पढ़ा है, तो ये भी सही हो गया। क्या हमने द क्रोनो सिस्टम पढ़ा है? बताएं, पढ़ा है कि नहीं? हाँ हम लोगों ने पढ़ा है, द क्रोनो सिस्टम भी हमने पढ़ा है, तो ये भी सही हुआ। तो क्या हुआ हमारा, ये तीनों सही है और एक गलत है। तो आप इसमें मिला लीजिएगा कौन सा सही है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से उन अवधारणाओं की पहचान कीजिए जो भाषा विकास के क्षेत्र में स्थित है। तो भाषा विकास के क्षेत्र में कौन-कौन से जो विकास के क्षेत्र में आवश्यक आवश्यक है, तो वो है ओवर एक्सटेंशन, प्रैग्मेटिक्स और सिंटैक्स, ये तीन ये भाषा विकास के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण माने जाते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से घबराहट और अपराध बोधक को कम करने वाले प्रतिरक्षा तंत्र, जिसे डिफेंस मैकेनिज्म कहते हैं, वो क्या है? तो पहले सबसे पहले बात करते हैं कि घबराहट और अपराध बोधक को कम करने वाले जो प्रतिरक्षा तंत्र होते हैं वो क्या होते हैं। ठीक है, हमारे ठीक है, मानसिक विकास, जो भी हमारे जैसे कि कोई घबराहट हो रही है या कुछ हमें होता है कि हाँ कि खतरा महसूस होता है, तो हमारी प्रतिरक्षा तंत्र होते हैं। ठीक है, उसके अंदर को कुछ आ, आप कह सकते हैं कुछ ऐसे तंत्र होते हैं, प्रतिरक्षा तंत्र होते हैं, वो हमारे दिमाग को संदेश देता है। ठीक है, वो बताता है कि कौन कौन से प्रतिरक्षा तंत्र, वो बताता है कि कौन सा खतरा है, उससे कैसे बचा जाए। ठीक है, वो हमको सिग्नल देता है। तो ये तंत्र कौन से होते हैं, वो क्या कार्य करते हैं, इसको और डिटेल से अच्छे से जानते हैं, तभी आप इसका आंसर दे सकते हैं। ठीक है, तो इसमें पॉजिटिव डिफेंस मैकेनिज्म भी होते हैं और नेगेटिव भी होते हैं। ठीक है, तो हम अभी पॉजिटिव पढ़ते हैं। ठीक है, कौन कौन सा, आप नेगेटिव भी एक बार देख लीजिए एक बार। ठीक है, पॉजिटिव कितने होते हैं, बारह होते हैं, आपको नाम याद होना चाहिए। ठीक है, आ, इनका क्या कार्य होता है वो एग्जाम में नहीं पूछा जाता है, इनमें से किसी को भी ऑप्शन में देकर आपसे पूछ सकते हैं इनमें पॉजिटिव कौन से हैं। ठीक है, अभी जैसे एग्जाम अभी पूछा गया था क्वेश्चन ना, प्रतिरक्षा तंत्र कौन से हैं, तो आप बस नाम याद कर लीजिए कि कौन कौन से हैं। Rationalisation, substitution, sublimation, comprehension, denial, undoing, identification, intellectualisation, altruism, repression, introjection और ट्रांसफरेंस, ये बारह होते हैं। ठीक है, थोड़ा थोड़ा हम जान जाते हैं कि होते क्या है, इनका मतलब क्या है, क्या कार्य करते हैं हमारे शरीर में। जो पॉजिटिव है, जैसे जो हमने पहला पढ़ा है, ठीक है, तो उसको युक्तिकरण भी कहते हैं। अगर hindi में भी आ गया तो आप इसे, इसमें क्या होता है, इसमें पर्सन झूठे तर्क देकर अपने द्वारा किए गए कार्य को उचित ठहराने का प्रयास करता है। अगर वो कोई गलत कार्य कर रहा है तो क्या करता है, वो हार नहीं मानता उसमें, और वो अपने तर्क विचार बोलने लगता है कि जिससे कि वो सच्चा साबित हो जाए।
आप यहाँ पे उदाहरण भी देख सकते हैं, इतना डिटेल में हम नहीं जाएंगे, थोड़ा थोड़ा हम पढ़ेंगे। अगर आपको देखना है तो पॉज करके वीडियो आप ये अच्छे से पढ़ सकते हैं, ठीक है। जैसे कॉम्प्रहेंशन जो हमारा दूसरा था, क्षतिपूर्ति नुकसान भरपाई, इसका मतलब होता है। और ये क्या करता है, इसमें जब कोई पर्सन एक क्षेत्र में कमज़ोर होता है तो वह उसकी पूर्ति अन्य क्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन करके करता है। जैसे कि विद्यार्थी परीक्षा फेल होता है लेकिन वो खेल कूद में आगे होता है, ठीक है, इससे अपने पूर्ति करता है। सब्स्टिट्यूशन प्रतिस्थापन, ठीक है, इसमें क्या करता है, इसमें पर्सन अपनी क्षमता से अधिक बड़ा लक्ष्य निर्धारित करें और जब वह असफल हो जाए तो दूसरा लक्ष्य चुन लेता है। जैसे अगर कोई स्टूडेंट एमबीबीएस के लिए पीएमटी में असफल है तो उसके लिए नर्सिंग ही सही है। देखिए कोई बड़ा एग्ज़ाम जैसे एमबीबीएस बहुत बड़ा एग्ज़ाम होता है, तो क्या करता है उसमें फेल हो गया कि उसके एंट्रेंस एग्ज़ाम में फेल हो गया, तो क्या करता है उससे छोटा रास्ता चुन लेता है, वो नर्सिंग में चला जाता है, ठीक है। जैसे सप्लीमेशन, उन्नयन, उच्चन, उच्चन बनने की प्रक्रिया, तो इसमें क्या होता है, ठीक है, प्रेरणा की शक्ति को उसके सामान्य लक्ष्यों से हटाकर उच्च लक्ष्यों में लगा देता है। जैसे एक प्रेमी अपनी प्रेमिका के वियोग में अच्छा कवि बन जाता है, जैसे कि वो क्या करता है, वो दुखी होता है तो वो कविताएं लिखने लगता है, तो वो कवि बन जाता है। आ, जो पांचवा है दमन, भावनाओं को दमित कर भूल जाना, ठीक है, इसका कभी-कभी इंग्लिश भी पूछ लेता है या hindi में भी, ठीक है, किसी में भी आए, बस आपको नाम याद रखना है, ये सब नहीं पूछा जाता, ठीक, बस आपको समझाने के लिए ही ये बताया जा रहा है। इसे सेलेक्टिव फॉरगेटिंग भी कहा जाता है। अनप्लेजेंट आइडियाज़, नेचर और मेमोरी को भूलने की कोशिश करता है। जैसे एक बच्चा घर पर चोरी करते पकड़ा जाता है तब वह काफ़ी गिल्ट महसूस करता है तथा उस मेमोरी को दबाकर भूलने की कोशिश करता है। जब वो पकड़ा जाएगा तो उसको बहुत गिल्ट होता है, बहुत ही उसको बुरा लगता है कि मैंने क्या कर दिया, तो वो बहुत चाहता है कि इस बात को भूल जाए, ठीक है, तो वो इसमें कार्य आता है ये प्रतिरक्षण तंत्र में। जैसे खंडन, डिनाई करना, ठीक है, खंडन अस्वीकार करना, जैसे कि पर्सन जब कभी दुख दुखद या विषम परिस्थिति का सामना करता है तो कुछ समय तक किए गए खंडन से उस, उसके मन को वास्तविकता को मानने हेतु तैयारी का समय मिल जाता है। जैसे कि माता-पिता द्वारा बच्चों के सीरियस डिसीज़ पर का पता चलने पर वह कुछ समय के लिए विश्वास नहीं कर पाते कि हाँ वो कैसे हो गया, विश्वास नहीं करते तो वो डिनाई करने लगते, खंडन अस्वीकार करने लगते हैं।
आइडेंटिफिकेशन, इसमें पर्सन अपने बिहेवियर, एक्टिविटी एवं अपने परिवार को किसी अन्य पर्सन के अनुसार बनाने का प्रयास करता है। जैसे कि युवा लोग हीरो हीरोइन को देखकर नकल करते हैं कि हाँ मतलब किसी हीरो की तरह मैं भी हो जाऊँ या हीरोइन बन जाऊँ, ठीक है। तो क्या करते हैं, जब बच्चे छोटे होते हैं तो वो ख्वाहिश रखते हैं कि मैं इस हीरोइन या आलिया भट्ट या कैटरीना जैसे मैं बन जाऊँ, तो ख्वाहिश रखते हैं, ठीक है, उनका सपना हो जाता है। फिर आठवां हमारा ट्रांसफरेंस, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें पर्सन द्वारा एक पर्सन का प्रतिरूप किसी अदर पर्सन के रूप में देखता है। जैसे उदाहरण में देखा जाए, हॉस्पिटल में एडमिट old मैन जो होता है, जो पेशेंट होता है, वो नर्स को अपनी बेटी के रूप में देखता है, ठीक है। तो ये दूसरे में देखने लगता है किसी भी चीज़ को। तो इतना हो गया हमारा ये नेगेटिव, इतना हमें नहीं पढ़ना है, जितना पढ़ना था हमने देख लिया। अब आगे उसमें बढ़ते हैं। तो हमने ये जान लिया कि प्रतिरक्षा तंत्र क्या होता है, ठीक है। हाँ, तो आपको सब पता हो गया कितने होते हैं, बारह होते हैं। आपने नाम भी देख लिया, उसके बारे में भी जान गए कि कौन-कौन से होते हैं, उनके क्या कार्य होते हैं। तो यहाँ पे सारे ऑप्शंस दिए गए हैं, इनमें से आपको बताना है वो बारह प्रतिरक्षा तंत्र में से कौन सा इसमें है, चारों है या फिर एक है, दो है, कितने हैं। तो आपको इसका आंसर कमेंट करके बताना है। देखते हैं आपको समझ में आता है कि नहीं आ, आ रहा है। तो अगर आपको इसका आंसर आ गया है तो आप कमेंट करके बताएं कि इसका सही आंसर क्या है। ट्वेंटी सेवन का आप सही आंसर पूरा नाम के साथ, ठीक है, ये कौन से हैं उसके साथ आपको कमेंट करके बताना है। देखिए आपके लिए इतना मेहनत किया जा रहा है, क्वेश्चन के साथ साथ आपको इसका पूरा डिटेल वीडियो दिया जा रहा है, चारों ऑप्शन के बारे में बताया जा रहा है। तो कम से कम आप लाइक कर दिया करें, कमेंट करके बताया करें वीडियो आपको कैसा लग रहा है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, अच्छा लगा बुरा लगा जैसा भी लग रहा है आप कमेंट करके बताएं, फीडबैक दीजिए जिससे पता चले कि हाँ अच्छा वीडियो बन रहा है कि नहीं, ठीक है। विकास की अवस्था की चौथी पीढ़ी के श्रव्य दृश्य में निम्नलिखित शामिल हैं। तो जो चौथी पीढ़ी है, ठीक है, चौथी पीढ़ी के श्रव्य दृश्य जो होते हैं जिसमें हम देख कर सुनकर जो हम सीखते समझते हैं उसको शामिल किया जाता है। तो इसमें कौन-कौन से हैं, तो इसमें आता है हमारा टेलीविज़न, जिसको हम देखकर चलचित्र होते हैं देखकर सुनकर हम समझते हैं, ठीक है। और जो भी प्रचार प्रसार होता है टेलीविज़न के द्वारा ही होता है, ठीक है। और इसके अंतर्गत क्या आता है, कंप्यूटर। आजकल चौथी पीढ़ी में क्या सबसे अधिक लोकप्रिय हुआ है, कंप्यूटर, ठीक है। और, और क्या है इसमें, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण। बहुत सारे मार्केट में इलेक्ट्रॉनिक उपकरण आया है जो श्रव्य दृश्य के, आ, के लिए उपयोगी माने जाते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है, साक्षरता के तीन स्तंभ हैं। आपको साक्षर कब माना जाता है? जब आपके अंदर पढ़ना, लिखना और हिसाब करना, ये तीन चीज़ आपके अंदर होती है, ठीक है, तब आपको एक साक्षर माना जाता है, ठीक है, आप आप एक साक्षर पढ़े लिखे माना जाता है, ठीक है। जवाब देना ये नहीं, ये तीन सबसे important है। प्रशिक्षण पद्धति के रूप में माइक्रो लैब सहायक है। तो माइक्रो लैब जो होता है, प्रशिक्षण के लिए जो माइक्रो लैब होते हैं ना, तो क्या करते हैं, सभा जो सहभागियों में परस्पर मेल जोल बढ़ाना, कि एक जगह सब लोग हैं लैब में, जब वो कार्य करते हैं तो सब सहभागिता बढ़ेगी ही, मेल जोल बढ़ेगी, एक दूसरे की मदद करेंगे, हेल्प करेंगे, ठीक है। और क्या होता है, सहभागियों में हिचक दूर करने के लिए कि वो दो एक सब लोग एक साथ काम करें तो बातचीत करेंगे तो एक दूसरे से बात करने से हिचक जो होती है उनमें वो दूर हो जाती है। और क्या होता है, चिंतन को उत्प्रेरित करना, तो वो कुछ भी अपना रिसर्च कर रहे हैं जो लैब में कर रहे हैं, तो वो क्या होगा, चिन-, चिंतन करेंगे, सोच विचार करेंगे। तो ये तीनों ऑप्शन सही है, ये चौथा गलत है। तो आज के तीस हो गए, ठीक है। आ, कल से थर्टी फर्स्ट स्टार्ट करना है, तो आज के लिए इतना ही। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.